Hi guys, welcome back to my channel. दोस्तों आज संडे का दिन है, यानी कि आपके लिए educational वीडियो आ चुकी है और आज हम जानने वाले हैं बुल कॉल स्प्रेड के बारे में। दोस्तों आप लोगों ने ये नाम बहुत जगह सुना होगा और आप लोग काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज भी रहते होंगे कि आखिर ये मामला है क्यों और आखिर ये नॉर्मल कॉल बाइंग से किस तरीके से डिफरेंट है। तो दोस्तों आज आपके ये सारे के सारे डाउट्स क्लियर हो जाने वाले हैं क्योंकि मैं आपको इसको बहुत सिंपल करके समझाने वाला हूँ। तो ये एक नेट नेट में दोस्तों option buying strategy है और ये स्ट्रेटजी हम क्यों लगाते हैं, नॉर्मल कॉल खरीदने की जगह हम ऐसा कुछ क्यों कर रहे हैं, ये हम इसीलिए कर रहे हैं कि जिससे कि आपका लॉस जो है लिमिट हो सके। ऑल्दो कॉल बाइंग में जो लॉस होता है वो लिमिटेड ही होता है, लेकिन हम उसको उससे भी कम करने वाले हैं, हम अपने लॉस को और कम करने वाले हैं। कैसे करने वाले हैं ये अभी जानेंगे। दूसरा दोस्तों ये जो स्ट्रेटजी है ये हम कब लगाते हैं, अब देखिए ऑप्शन ट्रेडिंग में जब भी कोई आप स्ट्रेटजी लगा रहे होते हो, हर स्ट्रेटजी अलग अलग व्यूज के हिसाब से लगती है। तो ये स्ट्रेटजी आपकी तब लगती है जब आपका जो व्यू है या तो स्टॉक के ऊपर या मार्केट के ऊपर वो माइल्ड पॉजिटिव है। अगर आप स्टॉक के ऊपर या निफ्टी पे या बैंक निफ्टी पे माइल्ड पॉजिटिव हो तब आपको ये स्ट्रेटजी लगानी होती है। तीसरा दोस्तों एक इंपॉर्टेंट चीज मैं आप लोगों को बोल देना चाहता हूं, और ये सिर्फ व्यूअरशिप बढ़ाने के लिए नहीं है, ये सच में मैं आपको बोलना चाहता हूं कि वीडियो को बीच-बीच में आप अगर स्किप करके देखेंगे तो आपसे कुछ छोटे-छोटे नुआंसेस मिस हो सकते हैं, जिसकी वजह से जो आपकी जो नॉलेज है वो इनकम्प्लीट रह जाएगी। तो I would request you and I would urge you कि आप अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो इसको पूरा देखिए एंड टू एंड। अगर आपके पास अभी टाइम नहीं है देखने का तो आप इसको बाद में आकर के देख सकते हैं, लेकिन जब भी देखें इसको पूरा देखें, जिससे कि बीच में कोई ऐसी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन या ऐसी कोई इंपॉर्टेंट टिप मिस ना हो जाए जिससे कि आप इस स्ट्रेटजी में कोई गलती ना कर बैठें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। अब दोस्तों मैं आपको पहले ये बताता हूं कि आखिर इस स्ट्रेटजी की हमें जरूरत क्या है। तो सपोज करिए दोस्तों आप एचडीएफसी बैंक पे बुलिश हैं, आप एचडीएफसी बैंक पे बुलिश हैं, आपको लगता है कि एचडीएफसी बैंक भाग सकता है, तो आपके दिमाग में सबसे पहले क्या आता है? आपके दिमाग में सबसे पहले आता है कि यार मैं इसकी कॉल ऑप्शन खरीद लेता हूं जिससे कि ये स्टॉक भागेगा, और ये स्टॉक अगर भागेगा तो इसके कॉल ऑप्शन का प्रीमियम बढ़ जाएगा और मुझे प्रॉफिट ही प्रॉफिट हो जाएगा। लेकिन दोस्तों दिक्कत क्या होती है भाई? दिक्कत ये होती है कि आपने सारी एनालिसिस कर ली, आपको सब कुछ पता है एचडीएफसी बैंक के बारे में और आपने सोचा ये भागेगा, लेकिन आप सारी एनालिसिस कर लोगे तभी भी आप कभी ना कभी गलत जरूर होगे, कभी ना कभी क्या बहुत सारी बार आप गलत भी होगे और ऐसे में आपको लॉस भी हो जाएगा। और ऐसे में जब लॉस होता है तो वो लॉस काफी ज्यादा बड़ा होता है। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल देता हूं, एचडीएफसी बैंक जो है अभी 1660 पे चल रहा है। अगर मैं इसकी फरवरी एक्सपायरी का 1660 का कॉल ऑप्शन देखूं तो इसका प्रीमियम अभी 39 चल रहा है। तो 39 जो प्रीमियम है और इसका लॉट साइज है 550। तो आप देखिए एक बार, आपका अगर कॉल ऑप्शन, सपोज करिए आप इसका कॉल ऑप्शन खरीदते हो तो आपने कितना प्रीमियम पे कर दिया, 39 इंटू 550, ये कितना हो जाता है 21,450, इतना प्रीमियम है। तो अगर आपका व्यू इसमें गलत हो गया और एचडीएफसी बैंक यहां से नहीं भागता है और एचडीएफसी बैंक एक्सपायरी वाले दिन 1660 से नीचे क्लोज होता है तो आपको इतना बड़ा लॉस हो जाएगा पर लॉट, पर लॉट आपको 21,450 रुपए का लॉस हो जाएगा, जो कि ये लॉस बड़ा है। तो यहीं पे इस स्ट्रेटजी का काम आता है जिसका नाम है बुल call spread. अब मैं तीनों चीजों को आपके लिए डिकोड कर देता हूं। बुल का मतलब है बुलिश, क्योंकि हम इसमें बुलिश हैं इसीलिए यहाँ पे बुल नाम यूज हो रहा है। कॉल का मतलब है कि हम कॉल पे बुलिश हैं, हम कॉल खरीदने वाले हैं, इसीलिए यहाँ पे कॉल का नाम है। और ये स्प्रेड क्या होता है, स्प्रेड मैं आपको अभी बताता हूं कि ये स्प्रेड का क्या मतलब है। तो दोस्तों इस लॉस को हमें कम करना है। हमारा जो ऑब्जेक्टिव है इस स्ट्रेटजी में वो ये है कि ये जो लॉस है हमारा 21,450, इसको हमें कम करना है। तो उस लॉस को कम करने के लिए दोस्तों अब हम क्या करेंगे, अब आपको कुछ नहीं करना है, जैसा आप पहले कर रहे थे बिल्कुल वैसे ही करिए। 1660 की आपने कॉल खरीद ली और आपने इक्कीस हज़ार चार सौ पचास रुपये पे कर दिए, इतना प्रीमियम दे दिया और यही आपका मैक्सिमम पैसा है जो रिस्क पे है। अब उसके बाद आपको एक और ट्रेड लेना है, एक और लेग लेनी है और उस लेग में आपको क्या करना है, उस लेग में आपको 1680 जो कॉल ऑप्शन है उसके ऑप्शन को, उसके कॉल को सेल करना है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आपको बाय करना है, यहाँ पे आपको बाय करना है और उसके ऊपर वाली स्ट्राइक प्राइस को सेल करना है, यहाँ ये सेल करना है। जब आप सेल करोगे तो आपको प्रीमियम मिलेगा और जब आप बाय करते हो तो आपको प्रीमियम देना पड़ता है। तो यहाँ पे मैं मान लेता हूं कि ये जो 28.9 है, मैं इसको सिंप्लिसिटी के लिए 29 मान लेता हूं और इसको 39 मान लेता हूं। तो आपने बाय किया था तो यानी कि आपने पे किए माइनस थर्टी नाइन, ये आपने पे कर दिए और आपको प्रीमियम मिल कितना गया, प्लस 29 जो प्रीमियम है ये आपको मिल गया क्योंकि आपने 1680 की कॉल ऑप्शन को सेल किया है। तो नेट में आपकी जेब से कितने पैसे गए दोस्तों, नेट में आपकी जेब से सिर्फ और सिर्फ दस रुपए गए कि नहीं गए, जो नेट में आपकी जेब से दस रुपए गए। अब इसको आप लॉट साइज से मल्टीप्लाई कीजिए 550 से। जब आप इसको 550 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये जो 550 इंटू टेन है दोस्तों, अब ये है आपके जेब से जो नेट पैसा गया है, कितना था 550 इंटू टेन। सो इसको आप करोगे तो ये आएगा 5500। तो ये दोस्तों अब आपका मैक्सिमम लॉस हो जाएगा। आपको समझ में आ रहा है कैसे होगा, ये सारी चीजें बताऊंगा, लेकिन यहां तक आपको समझ में आ गया होगा कि भाई थर्टी नाइन रुपीज मैंने पे किए, ट्वेंटी नाइन रुपीज मुझे मिल गए, नेट में मुझे टेन रुपीज देने पड़े और लॉट साइज से मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा अगर, तो ये मेरा नेट लॉस है, यानी कि ये आपका मैक्सिमम पॉसिबल लॉस है वर्स्ट केस सिनेरियो में। अगर आपका जो व्यू है वो गलत हो जाता है तो आपको सिर्फ पचपन सौ रुपए खोने पड़ेंगे, जबकि आपको पहले कितने खोने पड़ रहे थे, इक्कीस हजार चार सौ पचास। तो ये हमारा ऑब्जेक्टिव यहां पे अचीव हो गया है। लेकिन दोस्तों देखिए, संसार का नियम है, अगर आपको किसी चीज से फायदा हो रहा है तो उसका कुछ ना कुछ नुकसान भी होगा। तो यहां पे नुकसान क्या है? नुकसान दोस्तों ये है कि यहां पे क्योंकि आपका जो मैक्सिमम लॉस है वो कम हो गया है, तो यहां पे आपका जो मैक्सिमम प्रॉफिट है वो भी अब कम हो जाएगा, मैक्सिमम प्रॉफिट। क्योंकि अगर आप कॉल ऑप्शन खरीदते हो तो यहां पे आपका जो मैक्सिमम पॉसिबल प्रॉफिट है वो कितना है, theoretically it is unlimited. Unlimited है क्योंकि अगर एचडीएफसी बैंक भागता जाएगा आपका कॉल ऑप्शन भी भागता जाएगा और थ्योरेटिकली आप अनलिमिटेड पैसे यहाँ पे कमा सकते हो। लेकिन दोस्तों हम Stock Market में अनलिमिटेड पैसा कमाने थोड़ी आए हैं, हम तो भाई लिमिटेड कमाने ही आए हैं। और यहाँ पे वो लिमिट कितनी है, यहाँ पे जो हमारा मैक्सिमम पॉसिबल प्रॉफिट है वो कितना है, अब उसके लिए मैं आपको एक चार्ट पे ले जाता हूं। तो चलिए दोस्तों इस स्ट्रेटजी का हम पे ऑफ चार्ट बनाते हैं और ये मैं पहले से बना करके नहीं लाया हूं, ये मैं आपके सामने अभी बनाऊंगा जिससे कि आप भी मेरे साथ साथ बना सकें और आपको अच्छे से समझ में आए, क्योंकि अगर मैं पहले से बना के ले आता तो आप उतनी अच्छे से समझते नहीं। तो मैं यहाँ पे आपको अभी बना करके दिखाऊंगा। तो भाई हमारे पास क्या था, हमने 1660 की कॉल ऑप्शन को बाय किया था 39 के प्रीमियम में, 1680 के कॉल ऑप्शन को सेल किया था 29 के प्रीमियम में, यानी कि नेट में हमने टेन रुपीज़ का प्रीमियम दिया था। उसको लॉट साइज से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा जो मैक्सिमम लॉस है वो कितना है, वो लॉस है हमारा 5500। अब दोस्तों ये जो मैक्सिमम लॉस है ये कब होगा? ये तब होगा जब हमारी जो व्यू है वो गलत हो जाएगी, यानी कि जो स्टॉक है जो 1660 पे चल रहा है, हमारा व्यू था कि ये ऊपर जाएगा लेकिन वो नहीं जाता है, और एक्सपायरी पे जो एचडीएफसी बैंक है अगर 1660 से नीचे रहता है तो हमें लॉस हो जाएगा, क्योंकि नेट में अगर आप देखो हमने कुछ प्रीमियम दिया है, यानी कि नेट में ये एक option buying strategy है। नेट में अगर ये option buying strategy है, यानी कि अगर ये आपके स्ट्राइक प्राइस से ऊपर नहीं जाएगा तो आपको यहाँ पे लॉस होगा। मैं आपको इसको ब्रेक करके भी दिखा देता हूं। सपोज करिए एचडीएफसी बैंक जो है क्लोज होता है 1650 पे एक्सपायरी पे, एक्सपायरी पे यहाँ पे क्लोज हो गया है, तो जो 1660 का कॉल ऑप्शन हमने बाय किया था यहाँ पे आपको जितना भी प्रीमियम था ये सारा का सारा चला जाएगा, यानी कि आपने थर्टी नाइन रुपीज खो दिए, थर्टी नाइन रुपीज खो दिए। लेकिन आपने जो 1680 का कॉल ऑप्शन बेचा था वहां से आपको कुछ रिकवरी मिल गई है। कितनी रिकवरी मिल गई है आपको? ट्वेंटी नाइन रुपीज की रिकवरी मिल गई है। यानी कि जब जब एचडीएफसी बैंक 1660 से नीचे एक्सपायरी पे क्लोज होगा आपको मैक्सिमम लॉस टेन रुपीज का होगा, यानी कि आपका मैक्सिमम लॉस कितना हो जाएगा, आपका मैक्सिमम लॉस 5500 हो जाएगा। तो वही हम यहाँ पे बना देंगे कि भाई इस तरीके से हमारा चार्ट आएगा, और जैसे ही एचडीएफसी बैंक, ये यहाँ पे कौन सा पॉइंट आएगा दोस्तों, ये पॉइंट आ जाएगा आपका 1660। 1660 से नीचे जैसे ही एचडीएफसी बैंक जाएगा वो यहाँ पे हमारा मैक्सिमम लॉस हो जाएगा। अब इसके ऊपर, इस लाइन के ऊपर, ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है इसके ऊपर हमारा प्रॉफिट है और इसके नीचे हमारा लॉस है। तो ये वाला जो रीजन है ये हमारा लॉस वाला रीजन है, और ये 1660 है, यहाँ पे एचडीएफसी बैंक है, ठीक है, यहाँ पे 1660 है। अब ये जो ब्रेक इवन पॉइंट है जहां पे हमारा नो प्रॉफिट नो लॉस है, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, यहाँ पे हमारा क्या आएगा भाई, आप देखिए हमने 1660 की कॉल ऑप्शन को बाय किया, 1680 के कॉल ऑप्शन को सेल किया, यानी कि हमने नेट में दस रुपए दिए। अगर एचडीएफसी बैंक जो है 1670 पे क्लोज होता है एक्सपायरी पे, ध्यान दीजिएगा, अगर एचडीएफसी बैंक 1670 पे क्लोज होता है एक्सपायरी पे, तो आप बताइए 1660 का जो हमने कॉल ऑप्शन बाय किया था उसका प्रीमियम एक्सपायरी पे कितना हो जाएगा? अगर इसकी क्लोजिंग 1670 पे होती है उसका दस रुपए का प्रीमियम हो जाएगा, दस रुपए का हो जाएगा। और जो 1680 का कॉल ऑप्शन सेल किया था और जो क्लोजिंग है वो 1670 पे हुई है, यानी कि उसका जो प्रीमियम है वो कितना हो जाएगा, उसका प्रीमियम जीरो हो जाएगा। तो आप देखिए यहां पे आपको एक्सपायरी पे दस रुपए का प्रीमियम मिल रहा है और जब आपने ट्रेड को इनिशिएट किया था आपने दस रुपए का प्रीमियम दिया था, यानी कि नेट में आपको ना प्रॉफिट हुआ है ना लॉस हुआ है, और यही आपका हो जाएगा ब्रेक इवन पॉइंट। तो यहां पे दोस्तों ये जो ब्रेक इवन पॉइंट है यहां पे आपका आएगा 1670। अब ये जो 1670 है इसको हमें जनरलाइज करना हो तो क्या करना होगा, तो जनरलाइज करने के लिए आपको दोस्तों कुछ नहीं करना है। आप इसमें देखिए कि जितना आपकी जेब से नेट प्रीमियम गया था, भाई अगर आपको पता है कि कॉल ऑप्शन क्या होता है तो जैसे कॉल ऑप्शन में ब्रेक इवन पॉइंट होता है कि जितना हमने प्रीमियम पे किया होता है उतना ही स्ट्राइक प्राइस से ऊपर हमें जाना होता है, वहां पे हमारा ब्रेक इवन पॉइंट होता है। वैसे ही आप बिल्कुल सेम समझिए इसको, आप समझिए आपने 1660 की कॉल ऑप्शन को खरीदा है, बस ये मानिए कि आपने उसको दस रुपए के प्रीमियम पे खरीदा है, तो दस रुपए के प्रीमियम पे खरीदा है तो यानी कि आपको उसके दस रुपए और उससे ज्यादा जाना पड़ेगा कुछ पैसे कमाने के लिए, यानी कि आपका जो ब्रेक इवन पॉइंट है वो 1670 हो जाएगा। बिल्कुल कॉल ऑप्शन की तरह है, बस आपको दिमाग में मॉडिफाई करना है कि मैंने नेट में प्रीमियम दस रुपए दिया है, ना कि 39। अब इसके ऊपर बिल्कुल कॉल ऑप्शन जैसा चार्ट रहेगा, जैसे जैसे स्टॉक भागता जाएगा वैसे वैसे आपको प्रॉफिट होता जाएगा। मैं यहाँ पे थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ कलर, जैसे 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 ये ब्रेक इवन पॉइंट था, यहाँ से जैसे जैसे स्टॉक भागेगा आपको प्रॉफिट होता जाएगा, प्रॉफिट होता जाएगा, लेकिन एक पॉइंट तक ही प्रॉफिट होगा, उसके बाद प्रॉफिट होना बंद हो जाएगा। यही इस स्ट्रेटेजी की डीमेरिट है कि इसमें अनलिमिटेड प्रॉफिट नहीं हो सकता है, कि यहाँ पे जाके एकदम फ्लैट हो जाएगा आपका चार्ट। तो ये जो फ्लैट हो रहा है ये पॉइंट कौन सा है, ये कब आएगा, ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट दोस्तों अब आप सोचिए, आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि भाई अगर 1680 के ऊपर HDFC बैंक निकल जाएगा तो मैंने जो एक कॉल ऑप्शन बेच रखा है 1680 का, वहां पे मुझे लॉस होना स्टार्ट हो जाएगा, और जो 1660 के अंदर मुझे प्रॉफिट हो रहा था वहां पे प्रॉफिट होना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन उन दोनों का जो प्रॉफिट है या लॉस है वो एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देगा। नहीं समझ में आया है, फिर से समझाता हूं, इसको थोड़ा सा मैं क्लियर कर देता हूं। तो आइए यहां पे समझते हैं। सपोज करिए HDFC बैंक की क्लोजिंग एक्सपायरी वाले दिन 1690 होती है, तो एक हमारी बाय ऑप्शन थी 1660 की बाय ऑप्शन थी, तो जो ऑप्शन बाय कर रखा है उसका जो प्रीमियम है वो कितना हो चुका होगा, 30 हो चुका होगा, यानी कि यहाँ पे आपको 30 रुपीस का प्रॉफिट हो जाएगा। लेकिन हमने 1680 की कॉल ऑप्शन भी सेल कर रखी थी और 1680 कॉल ऑप्शन का प्रीमियम कितना हो जाएगा, अगर HDFC बैंक 1690 पे क्लोज होता है उसका 10 रुपए का प्रीमियम हो जाएगा। लेकिन दोस्तों क्योंकि ये सेल पोजीशन है तो यहाँ पे हमारा 10 रुपए का लॉस होगा, 30 रुपए का प्रॉफिट, 10 रुपए का लॉस, नेट में कितना प्रॉफिट मिला 20। लेकिन दोस्तों ये नेट प्रॉफिट अभी भी नहीं है क्योंकि हमने 10 रुपए का प्रीमियम भी पे किया था स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग में हमने 10 रुपए का प्रीमियम पे किया था, यानी कि 20 माइनस टेन, ये अब हमारा होगा मैक्सिमम प्रॉफिट। तो ये है हमारा मैक्सिमम प्रॉफिट विच इज 10। अब इसको लॉट साइज से मल्टीप्लाई कर दीजिए 550, तो या आपका कितना आ जाता है, ये भी आ जाएगा 5500। सो आपका मैक्सिमम प्रॉफिट भी इसमें 5500 है, आपका इसमें मैक्सिमम लॉस भी 5500 है। आई होप दोस्तों आप लोगों को ये स्टेप समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया है नीचे कमेंट सेक्शन में पूछिए, मैं पक्का रिप्लाई करूंगा अगर आपका डाउट इन चीजों से रिलेटेड होगा तो। तो चलिए आप लोगों को समझाने के लिए मैं एक और एग्जांपल ले लेता हूं। सपोज करिए HDFC बैंक एक्सपायरी वाले दिन 1680 पे ही क्लोज होता है। तो अब हम अपनी दोनों पोजीशंस को मॉनिटर करते हैं। एक बाय पोजीशन है हमारी 1660 का हमने कॉल ऑप्शन बाय कर रखा था, तो ये हमने बाय कितने पे किया था आप वैसे कैसे भी देख सकते हैं, आप नेट में देख लीजिए या कितने पे बाय किया था कितने पे सेल किया था, आप वैसे भी देख सकते हैं। मैं आपको उस तरीके से समझा देता हूं जिस तरीके से आपको समझ में आता है। तो आप इन दोनों लेग्स को अलग अलग करके देखिए, इसको कह देते हैं हम एल वन, ये लेग वन है और हमारी एल टू थी कि हमने 1680 के कॉल ऑप्शन को सेल किया था। अब इसके लिए आपको कॉल ऑप्शन की नॉलेज होनी चाहिए पूरी की पूरी, अदरवाइज आपको ये वीडियो समझ में नहीं आएगी। 1660 का कॉल ऑप्शन हमने बाय किया था 39 रुपीज में। सो जब ट्रेड लिया था 39 रुपीज हमने पे किए और एक्सपायरी वाले दिन इसका जो वैल्यू है वो कितनी हो गई है भाई, अगर 1660 का कॉल ऑप्शन है, एक्सपायरी वाले दिन अगर क्लोजिंग 1680 पे होगी तो उसकी वैल्यू कितनी होगी, 20 होगी। तो हमने कोई चीज 39 पे खरीदी थी और 20 रुपीज पे बेचनी पड़ेगी एक्सपायरी पे, तो यानी कि यहाँ पे आपको लॉस हो गया है कितने का, नाइनटीन रुपीज का, ठीक है। अब मैं यहाँ पे आ जाता हूँ, 1680 की हमने कॉल ऑप्शन बेची थी, कितने पे बेची थी, हमने बेची थी ये 29 पे, 29 पे हमने बेची थी। तो 29 रुपीज पे हमने सेल किया और हमें बाय कितना करना पड़ेगा, आप 1680 पे ही क्लोजिंग हुई है और 1680 का ही स्ट्राइक प्राइस था, तो यानी कि बाय हमें जीरो पे करना पड़ेगा। तो यानी कि हमें यहाँ पे प्रॉफिट कितने का हो जाएगा दोस्तों, कॉल ऑप्शन जो कि सेल किया हुआ है अगर वहां पे प्रीमियम जीरो हो जाता है तो, तो वो सारा का सारा प्रीमियम हमें मिल जाता है ना, तो यानी कि यहाँ पे हमें 29 रुपीस का प्रॉफिट हो चुका होगा। तो 29 रुपीस का प्रॉफिट हमें L2 में हो रहा है और 19 रुपीस का लॉस हमें L1 में हो रहा है, यानी कि हमारा जो यहाँ पे नेट प्रॉफिट है वो आप इस तरीके से भी देख सकते हैं, वो 10 रुपए का ही है। आप इसको 550 से मल्टीप्लाई करेंगे तब जाके आपका जो नेट प्रॉफिट है वो 5500 है। तो दोस्तों वो पॉइंट जो मैंने आप लोगों को ग्राफ में दिखाया था वो पॉइंट 1680 ही है, यानी कि हमारे सारे पॉइंट्स हमें मिल गए हैं। कौन से कौन से वो पॉइंट्स हैं, ये ब्रेक इवन पॉइंट है, ये है 1670 और ये कौन सा पॉइंट था, ये था 1660, क्योंकि उसके नीचे रहेगी तो वो ओटीएम हो जाएंगे दोनों के दोनों कॉल और वहां पे हमारा लॉस हो जाएगा मैक्सिमम। और ये जो मैक्सिमम प्रॉफिट है ये हमारा कितना होगा, 1680। इस तरीके से आपका इसका ग्राफ बनेगा दोस्तों। I hope आप लोगों को ये जो ग्राफ है समझ में आया होगा और इसकी वैल्यू भी फिफ्टी फाइव हंड्रेड है, मैक्सिमम लॉस is 5500। मैं इसका कलर चेंज कर देता हूं जिससे कि प्रॉफिट और लॉस अलग दिखे। Maximum loss is 5500 and maximum profit is also 5500। So one is to one ratio का ये ट्रेड है। अगर आपको ये ट्रेड पसंद आता है, अगर आपको ये जो पे ऑफ चार्ट पसंद आ रहा है तो आप इस स्ट्रेटजी को लगा सकते हो। अगर इस चार्ट में आपको कोई भी डाउट है प्लीज पूछिए, नीचे कमेंट सेक्शन में पूछिए। गलत करने से अच्छा है कि आप पूछ लीजिए, मैं आपको पक्का रिप्लाई करूंगा। तो दोस्तों ये था bull call spread. I hope आपको ये यहां तक जो चीजें हैं वो समझ में आई होंगी। अब दोस्तों ये क्वेश्चन आ सकता है कि क्या ये जरूरी है कि 1660 कॉल ऑप्शन को ही बाई किया जाए या 1680 को ही सेल किया जाए? ये बिल्कुल भी जरूरी नहीं है, आप इन सारी चीजों को चेंज कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि भाई मुझे जो मैक्सिमम प्रॉफिट है, जो मैक्सिमम पॉसिबल प्रॉफिट है मैं वो ज्यादा चाहता हूं, तो आप थोड़ा सा दूर की सेल करिए। सपोज करिए बाय तो आपने ये कर ली, लेकिन आप चाहते हैं कि मुझे प्रॉफिट ज्यादा चाहिए, तो आप दूर की सेल करिए। लेकिन जैसे जैसे आप अपना मैक्सिमम पॉसिबल प्रॉफिट बढ़ाओगे आपका मैक्सिमम पॉसिबल लॉस भी उसी तरीके से बढ़ेगा। वो तो आपको पता ही है, हर चीज के प्रोज एंड कॉन्स तो होते ही हैं। तो अगर आप चाहते हो कि आपका मैक्सिमम पॉसिबल प्रॉफिट बढ़े तो आप और दूर की बेचिए। जो कॉल सेल वाली जो लेग थी आप वो दूर की करिए और दूर की करिए, जहां की आपको करनी है, आपका जो मैक्सिमम पॉसिबल प्रॉफिट है वो बढ़ता चला जाएगा। और दोस्तों मैक्सिमम पॉसिबल प्रॉफिट को मैं जनरलाइज करूं तो वो क्या होगा, तो आप ये देखिए बुल कॉल स्प्रेड में जो थर्ड वर्ड था ना स्प्रेड, उसका मीनिंग मैंने आपको नहीं बताया। उसका मीनिंग होता है जो स्ट्राइक प्राइस थे ना दो, 1660 और 1680, उनका जो डिफरेंस है उसको बोला जाता है स्प्रेड, उसको बोला जाता है स्प्रेड। स्प्रेड का मतलब है कि कितना फैला हुआ है, तो जो दो लेग्स हैं वो कितनी फैली हुई हैं उसको स्प्रेड बोला जाता है। तो अगर आप चाहते हो कि आपका प्रॉफिट ज्यादा हो तो आप अपने स्प्रेड को बड़ा कर सकते हो। और मैक्सिमम प्रॉफिट को अगर हम जनरलाइज करें, मैक्स प्रॉफिट कितना हो सकता है, वो हो सकता है स्प्रेड स्प्रेड जितना है दोनों स्ट्राइक प्राइस के बीच में माइनस प्रीमियम पेड, जो नेट में प्रीमियम पे किया था ना दोनों पोजीशन का हमने मिला करके, वो प्रीमियम आपको सब्ट्रैक्ट कर देना है। ये आपका मैक्सिमम प्रॉफिट होगा। मैक्सिमम लॉस कितना होगा दोस्तों? मैक्सिमम लॉस को भी डिफाइन कर देते हैं जिससे कि आगे आने वाली चीज़ों में आपको कोई भी दिक्कत ना आए। मैक्सिमम लॉस होगा, maximum loss equals to net premium paid, जितना प्रीमियम पे किया है that is your maximum loss, ठीक है। तो आप इस तरीके से अपने स्ट्राइक प्राइसेस को चेंज कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हो कि नहीं भाई मुझे चाहे प्रॉफिट छोटा हो जाए लेकिन मुझे लॉस छोटा होना चाहिए, तो आप 1680 की जगह 1670 की भी बेच सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप 1670 की कॉल भी बेच सकते हैं, लेकिन इस केस में आपका जो मैक्सिमम पॉसिबल प्रॉफिट है वो कितना होगा, पांच रुपए का। आप इसको 550 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये यहाँ पे आपको ढाई हजार रुपए के आसपास बन जाएंगे, सत्ताईस सौ पचास रुपए, और आपका मैक्सिमम लॉस भी इतना होगा। तो आप देख सकते हैं, अगर आपको पचपन सौ का प्रॉफिट चाहिए तो आपको पचपन सौ का लॉस झेलना पड़ेगा, अगर आपको ढाई हजार रुपए का प्रॉफिट चाहिए तो आपको ढाई हजार रुपए का लॉस झेलना पड़ेगा, अगर आपको ग्यारह हजार रुपए का प्रॉफिट चाहिए तो आपको ग्यारह हजार रुपए का लॉस झेलना पड़ेगा। इस तरीके से ये तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरीके के प्लेयर हैं, किस तरीके के ट्रेडर हैं और आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं एचडीएफसी बैंक से और अपने ट्रेड से। अगर आप बहुत ज्यादा बुलिश हो तो आप थोड़ा सा स्प्रेड को बढ़ा दीजिए, अगर आप माइल्डली बुलिश हो तो आप उस स्प्रेड को कम कर दीजिए, और आप बहुत ही कम बुलिश हो तो आप उस स्प्रेड को और भी ज्यादा कम कर दीजिए। और दोस्तों ये हैं कुछ कॉमन क्वेश्चंस जो आप लोगों को आ सकते हैं। ये क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी आंसर कर दिया है कि क्या हम दूसरे स्ट्राइक प्राइस चूज कर सकते हैं। बिल्कुल कर सकते हैं। हर स्ट्राइक प्राइस का जो पे ऑफ चार्ट मैंने बनाया था वो अलग-अलग आएगा, तो आप देखिए कि आपको कौन सा पे ऑफ चार्ट चाहिए। बाकी मैंने आपके लिए जनरलाइज कर दिया है कि ज़्यादा प्रॉफिट चाहिए तो अपने स्प्रेड को बढ़ा दीजिए, कम प्रॉफिट चाहिए तो स्प्रेड को घटा दीजिए। कम प्रॉफिट होगा कम लॉस होगा, ज़्यादा प्रॉफिट होगा ज़्यादा लॉस होगा। और दूसरा क्वेश्चन ये आता है दोस्तों कि क्या हम इसका उल्टा कर सकते हैं, can we do vice versa. Vice versa का मतलब क्या है कि जो हमने 1660 का बाय किया था उसको तो हम सेल कर दें और जो हमने सेल किया था उसको हम बाय कर दें। 1680 को बाय कर लें और 1660 को सेल कर दें। क्या हम ऐसा कर सकते हैं? कर तो सकते हैं दोस्तों, लेकिन फिर ये bull Call Spread नहीं रह जाएगा, फिर ये कुछ और ही हो जाएगा। क्या हो जाएगा उसके बाद, ये क्या बन जाएगा और क्या हमें वो बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए, ये सारी बातें हम करेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि आप लोगों को इस तरीके की educational videos वीकेंड्स पे मिलती रहेंगी। तो दोस्तों इस तरीके के वीकेंड डोज के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल के और भी ज़्यादा क्लोज आना चाहते हैं, अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग और भी ज़्यादा क्लोजली सीखना चाहते हैं, तो आप हमारे ज्वाइन बटन को क्लिक करके मेंबरशिप्स को एक्सप्लोर कर सकते हैं और अपने अकॉर्डिंग ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक नीचे पिन कमेंट में भी मिल जाएगा। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। Thanks for watching guys, I will see you next time.